अगर आप देखेंगे, सबसे पहली बात तो यह एक जूटा प्रपोगंडा, BJP, RSS, यह कर रही है पुरे देश में, कि वक्ष प्रापटी जो है, वो एक प्राइवेट प्रापटी है, BJP उसको ऐसा बता रही है, कि यह गौर्मेंट प्रापटी है, तो यह एक प्राइवेट प्रापटी है नमबर वन, दूसरा एक जूटा प्रापगंडा, BJP, RSS, और उनके अलाइस के तरफ से किया जा रहा है, कि वक्ष बोट के पास देश में नौ लाक चालीस हजार एकर जमीन है, यह एक अफवा पहला ही जा रही है, नौ लाक चालीस हजार है, कितने बतीस स्ट वक्ष बोट में, अगर आप तेविलनाडू, आंधरा, तेलेंगाना, और ओडिसा के तेरा हिंदू एंडोमेंट बोट की प्रापटीस को ले लिए, तो यही पर दस लाक एकर जमीन हो जाती है, तो यह जूटा प्रोगंडा के जा रहा है, कि आर्मी, रेलवेस के बाद वक देंगाना और ओडिसा में सिर्फ तेरा प्रापटीस को कैग ने देखा, इन चारों को आप मिला लीजिए, दस लाक एकर हो जाती है, पांची बाती है, कि यह जैसा हिंदू धरम में प्रापटीस दान दी जाती है, वैसा है मुसलिम धरम में यह दान दी गई प्रापटी है अब उसमें गॉर्मेंट केंटेफरेंस क्यों हो रहा है, यह आर्टिकल ट्विंटीसिस का वाइलेशन है, आर्टिकल ट्विंटीसिक्स में लखा गया कि कोई भी रिलिजिएस डिनॉमिनेशन अपने मजभ पे भी चल सकता और अपने जो इम्मुवबल मुवल प्रापटीस में उसको एड्मिनिस्टर कर सकता, तो यह जो नरेंदर मोडी की सरकार है, वो वख प्रापटीस को बचाने के लिए, वख प्रापटीस को डेवलप करने के लिए, वख प्रापटीस में एफिशेंसी लाने के लिए, यह बिल नहीं लाई है, यह बिल इसलिए लाया गया है, ताके हमेशा के लिए वक्फ बोर्ट को खतम कर दिया जाए इसकी मिसाल आपके साम में दे रहा हूँ नाइन्टी नाइन्टी फाइ आक्ट में वक्फ बाई यूजर है याने कोई चीज के इस्तेमाल करने की वज़े से वो प्रापरटी वक्फ हो जाती है इसा नमाज हो रही एक जगा पर यतीम खाना है खबरस्तान है अब बीजेपी इस बिल में वक्फ बाई उजर खतम कर रही है वैसे अगर आप हिंदू धरम में देखेंगे कई इंडोमेंट बोर्ट में देखेंगे वहाँ पर बाई यूसेज वो प्लेस रिलियस हो जाती है लौ में हैं हिंदू धरम के इंडोमेंट में अब आप में बेर को बताईए एक एक जामपल दे रहा हो उत्तर परदेश में एक लाग एकीस हजार रिजिस्टर्ड वक्फ प्रापरटीज है सुनी वक्फ बोर्ड में उसमें से एक लाग बारहजार तो वक्फ बयूजर है जब वक्फ बयूजर खतम हो जाएगा तो कौन सालाव अपले होगा उसके अपर एक यह हो गया यह इनका यह वक्फ बोर्ड बचाने का मतलब में खीसने का मतलब है दूसरा उसमें क्या है कि कोई पांच साल जो मुसल्मान रहेगा उसमें लिखावा है प्रैक्टिसिंग मुसल्मान रहेगा वो ही वफ करेगा अब प्रैक्टिसिंग मुसल्मान का मतलब क्या है क्या वो पांच लोगत की नमास पढ़ने वाला होगा क्या वो दाड़ी होगी सर पे टोपी होगी क्या वो रातों में जाके मजज़िद में अबादत करेगा क्या वो खुरान का हाफिज होगा क्या उसकी वाइफ मुस्लिम होगी या नौन मुस्लिम होगी ये तुम कोनों ते ते करने वाले पांच साल प्राक्टिसिंग मुस्लिम है ना ये देख लो आप अच्छा कोई ऐसा लौ हिंदू धरम में नहीं है कोई भी कभी भी दान दे सकता है आप ये क्यों लेकर आए बताओ आप कोनों ते मैं प्राक्टिसिंग हूँ नहीं हूँ मैं मुसल्मान हूँ मेरे घर में जाक के देखें के नर्दन बोडी या पिर पांच साल के बाद मोडी बोलेंगे हाओ बटा तो मुसल्मान सटिफिकेट लेकर जाओ हाँ तीसरा अब उसमें देखनो तीसरा क्या है उसमें कि ये बोला जा रहा है कि कोई भी वक्त प्रापटी जो गॉर्मेंट के खबजे में है उसका फैसला कलेक्टर करेगा अब आप मेरे को बताईए कलेक्टर खुद गौर्मेंट का होता है एक्जेकुटिव का क्या कलेक्टर अपने मामल में जजज बन सकता क्या ये तो प्रिंस्पल्स अफ नैच्टरल जज्सिस के खिलाफ है भे आप में मेरा जगड़ा होगा तो आप जजज कैसा बनेंगे तो कलेक्टर को अख्तियार दे रहे कि कलेक्टर तैय करेगा अच्छा पिर सर्वे कमिशनर होता है जो सर्वे करता है प्रापटीस को ये बोल दिये कि ने सर्वे कमिशनर ने करेगा कलेक्टर करेगा सर्वे कमिशनर एक अलग होता है डिपार्टमेंट उसको खतम कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं भई आप उसको फिर आप ये कर रहे हैं कि सेंटल वफ काउंसल में वहाँ पर सिर्फ एक नॉन मुसलिम मेंबर होता है मिनिस्टर होता है बाखी के पूरे जितने कैटेगरी से उसे मुसल्मान होता है आप उसको खतम करके मेजॉरिटी नौन मुस्लिम को मिंबर बनना चाह रहे हैं स्टेट वर्ख बोर्ट में पूरे मुस्लिम मिंबर्स होते हैं उसको आप क्या कर रहे हैं आप उसमें से कम आठ या नौन मुस्लिम को अपॉइंट करना चाह रहे स्टेट वखवोर्ड में इलेक्शन होता है मुतावली काटेगरी का MLA MP काटेगरी का और बार कांसल का आप नॉमिनेट करेंगे अचा नॉमिनेट क्यों करना चाह रहे हैं अगर आप वखवोर्ड का एक देखेंगे तो वखवोर्ड में आपकी प्रापटी वफ है मैं उसको डिरेक माइनमेंट ने पांच साल के ले सकता हूँ जब मैं अपने लोगों को नॉमिनेट कर दूँगा उसमे तो मैं डिरेक माइनमेंट ले लूँगा इनकी नियत खराब है उसमे फिर आप ये कह रहे हैं के कोई हिंदू वफ नहीं कर सकता है क्यों नहीं कर सकता हिंदू वफ हिंदू वफ कर सकता है वो मतवली भी बन सकता है मगर आप हिंदू वफ नहीं कर सकता है उसको खतम कर रहे है और हिंदू को मिमबर बनाना चाह रहे हैं आप सेंटरल वर्फ कॉंसल है के दिर शेल भी टू दिर शेल भी शेल का मतलब मेनिटरी अंगरेजी में दो मिंबर रहेंगे मिनिमम फिर ये जूटा प्रोवगंडा बीजेपी की कि हम महिलाओं को बना रहें पढ़ते नहीं है आलेडी महिला का प्रोविजन है अब ये बोने के दो बनाएंगे अभी जो प्रोविजन है एक लीस्ट तू याने दो से बढ़ सकते हैं आप दो कर दियो खाली उसको वर्फ का एक ट्रैबूनल है अब ट्रैबूनल में जूटा प्रोवगंडा करते हैं कि इसका decision final होता है भाई NGT tribunal है income test का tribunal है railway claimants tribunal है इससे 14 tribunal है जिनका decision final होता है अपील नहीं कर सकते भाई tribunal के judgment के बाद high court में review petition डाला जाता है अपील करने से तो लाखो केस court में है और review petition में high court पूरा record मगा सकता है तो ये वफ के favor में नहीं है फिर इसमें आपने एक खानून लेकर आए अभी खानून क्या है कि अगर कोई वफ की जज़ाद को चोरी से बेशता है उसको दो साल का rigorous imprisonment non-bailable अभी मोडी जी के दिमाग में ख्याल आया क्या ख्याल आया कि तो वफ की जज़ाद को बेश दे मोडी है तो मुम्किन है क्या मुम्किन है कि तेरे को दो साल नहीं simple imprisonment तेरे को बेलेबल हो जाएगा तो वफ के मफाद में क्या हो रहा है ट्राइबूनल है वफ का ट्राइबूनल उसमें एक district judge cj appoint करते हाई कोट के एक Islamic knowledge का जानकार और एक eminent person अब आप क्या करते है retired district judge retired government employee कैसे होगा फिर अगर आपकी कोई वफ की प्रापर्टी है मैं जाके complain करता हूँ कि यह वफ नहीं है तो collector will order an inquiry अच्छा pending inquiry your property will not be वफ की act में बोल रहे है and there is no time limit for that inquiry and the collector will do the inquiry as he deems fit इसका क्या मतलब यानि आपके प्रापर्टी को मैं complain कर दिया कि यह वफ नहीं है तो collector साब दस साल ले लेंगे तब भी वफ नहीं देगा वो अपने control में उनके control में आ जाएगा तो all in all अगर आप देखेंगे इस bill में वफ प्रापर्टी के एफिशेंसी के लिए नहीं बनाया गया है यह वफ प्रापर्टी को खतम करने के लिए बनाया गया है अब हिंदू मेंबर्स को या नौन मुस्लिम मेंबर्स का पॉइंट कर रहे है भई आप उत्तर परदेश में जाएए उत्तर परदेश में जो काशी बोर्ड है महाँ पर तो क्लियर लिखावा है कि he has to be हिंडू अगर हो हिंडू धरम छोड़ेगा तो मेंबर्शिप चले जाएगी फिर आप देखे लिजिए जाकर आप ये जो आपका टेमिलनाडू का एक्ट है चेलेंगाना का इंडूमेंट आक्स है आंधरा का है ओडिसा का है इसमें सब लिखा गया कि only हिंडू will become the member अच्छा हिंडू की परिभाषा क्या है सम्विधान में हिंडू, सीख, बोद और जेंग मगर इन मंदिरों में सिर्फ हिंडू बनेगा मेंबर अब मिसाल के दोर पर मुंबई में इस ट्रस्ट में है आपका कौन सा मंदिर है सिद्धी विनायक है गुजरात में सोमनाथ की मंदिर वो भी ट्रस्ट में आता वहाँ पर आप किसको बनाते हैं मंबर आप आप एक बास सम्दिए तिरुपती के प्रसाद में घी में एनिमल फैट आया तो इतराज हो रहा है बिल्कुल सही है नहीं होना चाहिए अगर हुआ तो मगर आप हमारे धरम के संस्थानों में आप कैसे नों मुस्लिम को बनाएंगे प्रसाद में आप बोल रहें कि एनिमल फैट आ गया तो घलत है वर हम भी मानते हैं घलत है नहीं आना चाहिए उनकी आस्ता है मगर यहां पर हमारे धरम में यह तो वकबोट तो है मुस्लिम धरम का इस्ता है तो इसलिए यह जो बिल मोडी लाए है उनकी सरकार लाई है वो वक प्रापरिटिस को चीनना चाह रहे अच्छा अभी हाजी मलंग की दरगा है एक नाच छिंडे का स्टेटमेंट है कोई दरगा नहीं हम नहीं मानते अब यह खानून बनेगा तो कलेक्टर साब के पास जाएंगे कोई कलेक्टर बोलेगा नहीं नहीं यह दरगा नहीं है यह तो कुछ और है यह inquiry order कर देगा यह कैसे होगा बताईए आप अच्छा एक मैं ठेरी इसमें A.S.I. के protected monuments भी है A.S.I. चाहता है के पूरा यह निकाल दिया जाए वकबोट से A.S.I. का section 16.1 पड़ी आप वो यह बोलता है कि the religious character of any protected monuments can never be changed तो यह इसलिए हम कहे रहे हैं कि यह वकबिल जो नरेंदर मोडी लाए है वो वकब की properties को बचाने के लिए नहीं वकब के properties को efficient बनाने के लिए नहीं अच्छा जो वकबोट को मतवली 7% डेते थे अपने income का उसको आप 5% कर दिये यह कौन सा वफ के मफाद में काम कर रहें बताओ बाब तो इसलिए यह सब एक मुसल्मानों से उनकी मस्जिदों को चीनना चाते हैं दरगाओं को चीनना चाते हैं खबरस्तानों को चीनना चाते हैं इसलिए इस बिलकुल आए हैं लो एक ये बाद एक ये बाद एक ये बाद मैं कहने जा रहूं भाग लो